अवैध निर्माण गिराने पहुँचे ATP के साथ मारपीट की खबर आ रही है। व्यापारियों ने ATP को कॉलर पकड़ के बाहर निकाल दिया, उनके साथ मारपीट की गई है और व्यापारियों ने ATP को थप्पड़ तक जड़ दिया। बड़ी और अहम खबर इस वक्त की आपको बता दें तो व्यापारियों ने प्रशासन के अधिकारियों पर आरोप भी लगाए हैं। आरोप यह है कि पैसे लेकर निर्माण करवाने का आरोप व्यापारी वर्ग लगा रहा है। पानीपत से खबर इस वक्त आ रही है जहाँ पर अवैध निर्माण गिराने के लिए जब ATP वहाँ पहुँचते हैं तो उनके साथ मारपीट की खबर आती है। अभी एक्सक्लूसिव तस्वीरें आप देख रहे हैं। देखिए, व्यापारियों ने चारों तरफ से घेरा हुआ है ATP को, थप्पड़ मार रहे हैं, कॉलर पकड़ के बाहर निकाला जा रहा है, गिरबान पकड़ा हुआ है उनका। लगातार एक के बाद एक उन पर हमला भी किया गया है और काफी गुस्से में व्यापारी वर्ग नजर आ रहा है। उनको बाहर निकालने तक की धमकी दी जा रही है। ऐसा लग रहा है तस्वीरों के माध्यम से उनको धक्का दिया जा रहा है, बाहर निकाला जा रहा है। और आरोप ये लगा रहे हैं व्यापारी वर्ग कि पैसे लेकर ये अवैध निर्माण करवा रहे हैं और इसी वजह से इतना गुस्सा आप देख रहे हैं व्यापारियों में दिख रहा है। पानीपत की तस्वीरें हम आपको दिखा रहे हैं जहाँ पर व्यापारियों ने प्रशासन के अधिकारी पर आरोप लगाए हैं, थप्पड़ जड़ दिया है। अब क्यों ऐसा हुआ है ये भी जांच का विषय है और आखिरकार कैसे आप एक सरकारी मुलाजिम पर ऐसे हाथ उठा सकते हैं और उसको चारों तरफ से घेर लिया गया है, कॉलर पकड़ के उसको बाहर निकाला जा रहा है और भीड़ ने पूरी तरह से उसको घेर लिया है ATP को और थप्पड़ तक मारा गया है। अब ATP ने शिकायत दर्ज करवाई है नहीं करवाई है ये भी मसला है और उसके बाद क्या कुछ कार्रवाई अभी तक इस पूरे मामले में हुई है ये जरा जांच का विषय बन चुका है। तस्वीरें आप देख रहे हैं, व्यापारी वर्ग में काफी गुस्सा दिख रहा है, काफी गुस्से वाले क्रोधित मूड में नजर आ रहे हैं जैसे तस्वीरें बयां कर रही हैं। तो अवैध निर्माण गिराने के लिए पहुँचे थे ATP साहब, लेकिन उल्टा उनके साथ ही मारपीट हो गई। जितेंद्र शर्मा हमारे साथ जुड़े हैं। जितेंद्र, ATP के साथ मारपीट हो रही है, थप्पड़ जड़ा जा रहा है, क्या पूरा विवाद चल रहा है ये?
देखिए, आपको मैं बता दूँ पूजा कि इस तरीके जैसे डीटीपी के पास नोटिस है, जो अवैध निर्माण है, जिनके पास सीएलयू नहीं है, उसी को लेकर टीम गई हुई थी। और कहीं ना कहीं इसमें सबसे बड़ी बात जो है कि पूर्व मेयर थे भूपेंद्र सिंह, जिन्होंने उस, उनके साथ खींचातानी करी और वहाँ पर जो है पार्षद भी थे, जो बीजेपी के पार्षद हैं लोकेश नागरू और भी थे। तो कहीं ना कहीं सरकार का एक दिशा निर्देश है कि जो अवैध निर्माण किए गए हैं, जिनका सीएलयू नहीं है, उनको बाकायदा नोटिस देकर और कहीं ना कहीं बीजेपी के नुमाइंदे ही उस चीज में आगे आ रहे हैं, बार बार धमकियाँ दी जा रही हैं। तो इस मामले में कल एक केस भी दर्ज हुआ है चांदनी बाग थाने में, आम पब्लिक ने दर्ज करवाया है कि डीटीपी के अधिकारी पैसे मांगते हैं, लेकिन डीटीपी के अधिकारियों का कहना है कि जहाँ अवैध निर्माण है हम कार्रवाई करेंगे और निष्पक्षता से काम करेंगे। जी,
अब ऐसे में जितेंद्र, जो मारपीट की है जिसने भी, उनके खिलाफ भी कुछ कार्रवाई अभी तक होगी क्या?
बिल्कुल बिल्कुल, इसमें दोनों ने दोनों ने अपना पक्ष रखा है। देखिए जिस जिस तरीके से पूर्व मेयर जो है भूपेंद्र सिंह और उनकी लड़की जो है अवनीत कौर इस समय फिलहाल मेयर है, उन पर भी कार्रवाई की बात चल रही है, लेकिन फिलहाल कार्रवाई नहीं हुई है। अभी जो है मामला जो है थाने के अंदर है और ऊपर से जो है पूरी बीजेपी की लॉबी जो है वो लगी हुई है किसी तरीके से इस मामले को, लेकिन मामला जो है तूल पकड़ रहा है। जी।
बहुत शुक्रिया आपका। तो मामला तूल पकड़ता हुआ नजर आ रहा है। हालांकि कोशिश की जा रही है कि जल्द से जल्द मामले को सुलझा दिया जाए, लेकिन व्यापारी वर्ग अभी गुस्से में है।